गुजरात के चुनावों को लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने Congress और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है। Aaj Tak से खास बातचीत में अपनी पार्टी की रणनीति की चर्चा की, उनसे बातचीत की Aaj Tak संवाददाता पौलमी साहा ने।
हमारे साथ इस वक्त AIMIM chief Asaduddin Owaisi है। Owaisi साहब, आपने उतारे तो कैंडिडेट चौदह थे इस इलेक्शन में गुजरात के, रह गए तेरह। ऐसा क्या हुआ बापूनगर में?
बापूनगर में जो हमारे कैंडिडेट थे, जिनके लिए मैंने एक सभा भी की उनकी सपोर्ट में, और उसके बाद कल दोपहर में हमको ये खबर मिली कि Congress पार्टी के कैंडिडेट ने उनको, उनके ज़मीर को खरीद लिया और वो उसके फौरन बाद Congress पार्टी में शामिल हो चुके हैं। तो इससे आप अंदाजा लगाइए कि Congress पार्टी अपने आप को बेचती भी है और खरीदती भी है लोगों को। तो ये उनका मकसद रहा है और आज इन्होंने एक कैंडिडेट को खरीदा है और कल हो सकता है कि भाजपा के सामने जाकर ये घुटने टेक देंगे। तो यही Congress पार्टी का ये जो बड़े बड़े बुलंगबांग दावे सब झूठे हैं। सत्ताईस साल से वो बीजेपी को इसलिए नहीं हरा पा रहे क्योंकि वो जो बोलते हैं वो अमल नहीं करते, प्रैक्टिस नहीं करते। इनका इनमें और बीजेपी में कोई फर्क नहीं है। ये किसी भी हद तक जा सकते हैं और कुछ भी करेंगे।
आप एक बहुत ही सीरियस चार्ज लगा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि Congress पार्टी ने आपके कैंडिडेट को खरीद लिया, फिर वो वही कहेंगे कि शायद उस चार्ज को झुटला दे, पर वही कहेंगे कि आप एक तरह से उनका वोट बैंक काट रहे थे।
अरे मैं काट नहीं रहा था, मैं जमहूरियत में इलेक्शन लड़ रहा था। मैं तो वहां पर जाकर बापूनगर की जनता के सामने उनसे अपील किया इस कैंडिडेट के बारे में। दस हजार से ज्यादा लोग उस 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 पब्लिक मीटिंग में आए थे और मुझे शर्मिंदगी इस बात की है कि मैं खुद गया वहां पर, उसके बाद आ, ये शख्स जो है अपने आप के अपने जमीर को बेच देता है। तो Congress पार्टी ये दावे करना छोड़ दें कि ट्रांसपेरेंसी, प्रोबिटी और हम बीजेपी की तरह नहीं है। आप में बीजेपी में कोई फर्क नहीं है।
पर बीजेपी का जो बी टीम आपको आ, कहा जाता है, पर आपने इस मामले को उठाया फॉर इंस्टेंस कि बिलकिस बानो के केस में, जैसे कि आपका कहना है कि जो गोधरा जेल एडवाइजरी कमेटी में जो थे, जिन्होंने कॉन्विक्ट्स को रिमिशन की इजाजत दी, वो अब बीजेपी के कैंडिडेट हैं।
बिल्कुल, बी, बी, मैं तो यही कह रहा हूं, बीजेपी चुनाव जीतने के लिए कुछ भी करेगी। बीजेपी ओपनली हिंदुत्व आइडियोलॉजी को फॉलो कर रही है। बीजेपी इस देश में आ, मुसलमानों को पॉलिटिक्स से इनविजिबल कर दिया, बल्कि उनको गायब कर दिया। बीजेपी जो मुसलमानों को पॉलिटिकल लैंडस्केप से जो मुसलमानों को गायब कर दिया, उस वही नक्शे कदम पर Congress हो या दिल्ली के मुख्यमंत्री की पार्टी हो, समाजवादी आरजेडी कर रही है। एक गुजरात के चुनाव जीतने के लिए आ, बिल्कुल Narendra Modi की सरकार ने बिलकिस बानो की के रेपिस्ट को, बिलकिस बानो की तीन साल की बेटी की हत्या करने वालों को, उसकी मां का रेप हत्या करने छोड़ दिया।
आम आदमी पार्टी भी।
और उसको टिकट दिया जिन्होंने उन कातिलों को, उन रेप करने वालों को संस्कारी कहा। आज BJP के कैंपेन करने के लिए एक कन्विक्टेड प्रिजनर जिसके ऊपर कोर्ट ने 92 मुसलमानों के कत्ल का इल्जाम है, और इल्जाम नहीं बल्कि वो कातिल है, वो कैंपेन कर रहा है BJP के लिए। तो देश के प्रधानमंत्री क्यों आंखों में धूल झोंकते हैं सबके के सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास? तो आप कौन सी पॉलिटिक्स कर रहे हैं? आप तो openly majoritarian form of politics कर रहे हैं। आपको चुनाव जीतना है, आप किसी भी हद पर जा सकते हैं और आप जा रहे हैं।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरामैन रविकांत के साथ पौलमी शाह, अहमदाबाद, aaj tak.